नमस्कार दोस्तों, TV india में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, हमारे इस चैनल में रोज़ नई नई जानकारी आपको प्राप्त होती हैं, तो आइए जानते हैं आज हम किस चीज़ के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, अपामार्ग एक बहुत ही आम खरपतवार है। अपामार्ग को औंगा, लटजीरा, चिरचिटा के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन आप इसे केवल खरपतवार ही ना समझें, क्योंकि अपामार्ग के पौधे के फायदे विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं को दूर करने के लिए भी जाने जाते हैं। यह सामान्य रूप से हमारे किसी काम का नहीं होता, लेकिन यदि इसका आयुर्वेदिक उपयोग देखा जाए तो ये कई प्रकार की सामान्य और गंभीर बीमारियों को ठीक करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। आज हम आपको इस जड़ी बूटी के कुछ ऐसे ही फायदे बताएंगे। अपामार्ग के फल का चूर्ण लेने से मस्तक के कीड़े गिर जाते हैं और कफ रोग में लाभ मिलता है। जोड़ों की सूजन में इसके ताजे पत्तों को पीसकर लेप करने से उसमें सूजन घटने लगती है। श्वेत अपामार्ग की जड़ को अपने पास रखने से धन की बरकत होती है और घर की आर्थिक स्थिति अच्छी बनी रहती है। यदि आप आधे सिर दर्द से परेशान हो तो इसके बीजों के पाउडर को सूंघने मात्र से दर्द में आराम मिलता है। पुष्प नक्षत्र में श्वेत अपामार्ग की जड़ को लाकर फिर से अभिमंत्रित करके उसे पीसकर तिलक लगाने से लोग आपके प्रभाव में वशीभूत होने लगते हैं। दांतों के दर्द में इसके पत्तों का स्वरस रुई में लगाकर स्थानीय रूप से दांत पर लगाने से दर्द में आराम मिलता है। अपामार्ग की पत्तियों को गुड़ में मिलाकर खाने से हर प्रकार की बुखार यानी ज्वार ठीक हो जाता है। तो दोस्तों, ये कुछ फ़ायदे थे अपामार्ग के, जो एक खरपतवार है, आपको हर जगह मिल जाता है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें शेयर करें और सब्सक्राइब करना इस चैनल को बिल्कुल ना भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये आपको जानकारी कैसे लगी।